वेल्कम टू माई चैनल आज मैं आपको टिग्ना मेट्री से रिलेटेट कुछ और डिफरेंट कोश्चन के बारे में बताने जा रहा हूं तो कोश्चन यह है कि निमलिखित का मान गयात किजिए तो फर्जट कोश्चन है कॉट 54 डिग्री अपान 10 36 डिगृ मैने जू तो हमें इसकी वैलव पता करने हैं तो फर्स्ट कोश्चन कॉट 54 डिग्री और 10 36 डिग्री प्लस 10 20 डिग्री कॉट 70 डिग्री मैनेससर त्व अब आप ध्यान से देखें इस question में आपको यह जो एंगल है यह एक दूसरे के पूरक है तो जब यह पूरक है तो इसे हम 90 थीटा के फॉर्म में लिख सकते हैं तो कैसे लिखेंगे इनमें से एक दूसरे के पूरक है तो कोई एक एंगल हमें किसी एक को convert करना पड़ेगा तो cot 90 minus 20 degree minus 2 तो इनमें से किसी एक को change करना है चाहे आप उपर वाले को change कर दीजे चाहे नीचे वाले को change कर दीजे इनमें से किसी एक को change करना है तो automatically 10 का cot हो जाएगा cot का 10 हो जाएगा यह 90 थीटा के फॉर्म में होता है तो यहां पर जब एक दूसरे के पूरक होते हैं तो हम 90 minus 36 डिगरी है तो यह हो जाएगा 10 36 डिगरी हो जाएगा क्योंकि यहां पर 10 क्योंकि जब 90 minus ठीटा का रूप होता है तो वह 10 का cot हो जाता है तो यह 10 36 डिगरी अब यहां पर 10 20 यह भी आपका 10 20 फाम आ जाएगा minus 2 यह और यह मिलके cancel हो जाएगा यह 1 प्लस 1-2 तो 2-2 हो ज हो जाएगा तो फर्स्ट कोश्चन का जो आंसर आया वह जीरो आएगा कि अचिंद को ऒबन है अब सस्ट d50том को सच्छे कौश्च इंगल जो एं एक दूसरे के पूरतके अब पूरक होते हैं तो इन में कि इसी एक को चेंज कर दीजे तो आपर साइन 25 डिग्री कॉस्ट 90-25 तो जब आप 90-25 लिखेंगे तो 65 के एक्वल होगा 90 से 25 जब घटाएंगे तो 65 ही आएगा तो यह बता है कि यह जो दोनों एंगल जब एक दूसरे के पूरा कोते हैं तो यह इस तरीके का रूप हम तब हम 90-ठीटा वाला रूप लेते हैं और इस तरीके की जो इस तरीके का जो फार्म हमने 90-ठीटा वाला जो रूप बताया है पिछली वीडियो में मैंने बताया है आप पहले वाली वीडियो अगर देख लेंगे तो आपको यह कॉंसेप्ट किलियर हो जाएगा तो यहां प कि जाएगा यहां जाएगा तो इसके जो आंसर आया साइन स्कॉार 25 दिगरी और साइन 20 साइन स्कॉर 25 साइन 25 की वैलू तो पता नहीं है इसकी वैलू फिक्स नहीं होती है अब थर्ड कोश्चन सेक 50 डिगरी साइन 40 डिगरी कोस 40 डिगरी और कोश सिक 50 डिगरी अब यहां पर देखिये हैं सैंक को हम 1 इस पॉन इस कह सकते से को मanned 5 करह सकते हैं और कोश्च को किया कह सकते हैं साइन कह सकते हैं यह रूप हमने बताया था तो जब साइन होता है तो साइन का अपोजित होता है वन अपान कॉसिक ठीटा और जब कॉस होता है तो कॉस का अपोजित होता है वन अपान सेख ठीटा और जब टेन होता है तो सेख ठीटा का अपोजित होता है वन अपान कॉट ठीटा इसी तरीके से जब कॉसिक ठीटा होता घ्रवर्ड कोषिक थिटा का पोजित होता है वनपांट sin thota और जब कॉट थिटा होता है तो बस यह फाम हमने इसको इस रूप में ले लिया अब हमें 90-thi वाला रूप लेना है 90-thi पॉला जो रूप होता है कॉस्स का साइन में कर्वर्ट हो जाता है और साइन का कॉस का साइन में कनवर्ट होता है और साइन का कॉस का साइन में और कॉस का साइन साइन का कॉस में कॉस का साइन में कनवर्ट होता है तो इस तरीके से हम यह एक दूसरे के एंगल है एक दूसरे के पूरा के एंगल है तो यहां पे 90 minus 40 degree लेंगे तो यह 50 के equal हो जाएगा और 40 degree और यहाँ पर हम 90 minus 40 degree लेंगे तो यह 50 degree के equal होगा यह sign होटी डिग्री जब हम 90 भानिस ठीटा करते हैं स्ट चीटा जो होता हुग sign theta के होता है तो Сन 40-Degree हो जाएगा और Cawd 40-degree हो जाहेगा और Cawd 40-degree दिया है साइन का किसम हो जाएगा Subd गुर्व मिलकि 2 थाइगा तो थर्ड उस्सका सब्हाद को दो कि असलोड उस्के सब्सक्राइब 365 अब सिहने शल्चतरμε्टा अब यह 90 मैंश ठीटा वाला रूप है अब इसी तरीके से फॉर्थ कुर्श्चन से क्हां साइड क्त स्क्वाइड 20 डिग्री प्लस सायन एंस्क्वाइड 70 डिग्री मानस 10 एंस्कोर 45 डिग्री तक हमें इसकी बता कर दो है तो बस वही प्रोसेस लगाई इनमे से कि सी को चन्वर्ट कर दिजेmost sin squared zegать 90 – 70 degree plus sin squared 70 degree और 10 square आपको पता है 1045 degree की वेली जो होती ही वो one होती है और यहाँ पे one का square होगा क्योंकि यहां पर 10 square दिया है अब यहाँ ब्लास た कॉज सक्वायर 70 degree कह सकते है प्लस sin square 70 degree कह सकते हैं और one का square करेंगे one आएगा आपको यह पता होगा sin square theta plus cos square theta is equal to one होता है यह जो रूप है यह one के equal होता है तो one minus one यह यह cancel हो जाएगा तो यह zero आजाएगा तो इसकी जो value आए zero id फॉर्थ question का answer zero आएगा हेट फिफ कोउट्ट है कॉस्ट टुंटी डिघरी 35 मिनट passengers 6 5 ओस경 पर यहां पर यह जो जो डिगरी है यह मिनट है और यह सेंड़ है यह जो सिंबल होता है डिगरीगो बिप्रेजिन करता है यह मिनट को बिप्रेजर्ण करता ओं यह कीनट करता है तो बस यह सिंबल आपको ध्याना एकना है है जब किसी डिजिट के उपर यह सिंबल लगा हो तो यह होगा मिनट का और यह डबल लाइन होगी वह सेकेंड का होता है तो जब इस तरीके से डिगरी का रूप आता है तो सीधे-सीधे आपको यह यह जो एंगल है एक दूसरे के पूरक है जब इनको एड करेंगे तो यह 90 क की जश्ट इक्वल हो जाएगा तो जब हम इसको को कॉस नाइन्टी माइनस 69 डिगरी 25 मिनट लिखेंगे और साइन 69 25 मिनट तो इस तरीके से 90 माइनस चीटा यह जो है एक दूसरे के पूरक है कैसे होता है तेहां पर 90 है और यह 0 यह डिगरी का रूप है यह मिनट का रूप है और तो जब हम 69 डिगरी में 25 मिनट घटाते हैं क्या आता है एक मिनट में 60 एक मिनट में कितने मतलब कि यह डिगरी है तो डिग्री जो होता है यह घंटे को रिप्रेजंट करता है और यह जो है मिनट को रिप्रेजंट कर रहा है तो आपको पता एक घंटे में 60 मिनट होते हैं एक घंटे में 60 मिन्ट होते हैं वन आवर में तो इसका एक घंटा जानी की एक डिग्री एक गपर्षेंट कर रहा है तो यह जायगा तो यह जायगा यह बूर्षेंट से साथ convince गटाएगे तो यह 35 हो जाएगा मिनट हो जाएगा और 90 में 1 डिगरी कम होगा ति 89 हो जाएगा अब 89 में से 69 गटाएगे तो यह हो जाएगा 20 डिगरी इस तरीके से इस तरीके से 20-35 मिनट को हमने 90-69 डिग्री 25 मिनट लिख दिया यह इसके ज़स्ट इक्वल होगा अब यह कॉस्ट 90 मानिस ठीटा है तो यह साइन ठीटा के फार्म में आ जाएगा इसके जो आंसर आया और यह जो एंगल है जब एक दूसरे के पूरा कोते है थमेशा 90-धीटा वाला फार्म ही लेना चाहिए उसी के तुरूफ होता है अब सिक्स कोश्टन क्या है साइन 27 डिग्री 53 मिनट कॉस 62 डिग्री 7 मिनट कॉस 62 डिग्री 7 मिनट और साइन 27 डिग्री 53 मिनट अब यह देखिए यह एंगल जो है एक दूसरे के पूरा का है है जब एक दूसरे के पूरक होएं तो बस वही 90-धीटा वाला रूप लगाई है तो यहां पर कॉस 90-62 डिग्री 7 मिनट साइन इसको हमने चेंज कर दिया यह साइन का ही रहेगा साइन 90-62 डिग्री 7 मिनट तो 27 डिग्री 53 को हमने इस तरीके से लिख दिया कॉस 62 डिग्री 7 मिनट अब यहां पर माइनस कॉस 62 डिग्री 7 मिनट कोई भी किसमें से किसी एक को चेंज कर दिजे तो साइन 90-62 डिग्री 7 मिनट तो जब हम इसमें से यह गडाएंगे तो यह आ जाएगा और साइन का कॉस 90-धीटा जो होता है कॉस ठीटा के फार्म में आ जाता है 62 डिग्री 7 मिनट कोउ 62 डिग्री 7 मिनट माइनस कॉस 62 डिग्री 7 मिनट यह कॉस 62 डिग्री 7 बिनट यह और यह कैंसील हो जाएगा वन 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 मिलके जीरो आजाएगा यह वन वन कैंसिल हो जाएगा तो इसका जो आंसर आया जीरो आएगा इस तरीके से जब पूरा वाले सवाल होते हैं वह 90 मानेश चीटा से सॉल्व होते हैं अब इसी तरह साथवा कोश्चन क्या है अजान सीटा होते हैं तो पूरंगेल गया जैता है जो थीटा कोश्चन कोश्चन होजाता है तो cos theta के form में convert हो जाएगा लेकिन यह आप स्क्वाइर है तो इसलिए आप स्क्वाइर लगाना पड़ेगा sin square 51 लेगी और इसका यह जो form जा बनता है sin square theta plus cos square theta यह 1 की equal होता है यह आ गया 7th का answer तो 7th question का जो answer है 1 आएगा thanks for watching my video अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती तो प्लीज मेरी चैनल को subscribe कीजिए bell icon को दवाना मत भूलेगा आगे की वीडियो की notification के लिए तो जब भी आपको इस type के question मिलते हैं तो आपको 90-theta के माध्यम से आप इससे solve कर सकते हैं और अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो इसके पिछली वीडियो की पिछली वीडियो आप जाके देख लीजिए तो इसके सारे concept clear हो जाएंगे formula based वाले तो इसका जो formula है वो आप देख लेंगे तो आपको समझ में आने लगए इस टाकी question कैसे लगा जाते हैं धन्यवाद